जब भी आप कोई एंड्रॉयड डिवाइस यूज़ करते हैं तो आपको एक बात अक्सर बताई जाती है, कहा जाता है एंड्रॉयड डिवाइस यूज़र्स के लिए कि गूगल एक ऐसा सिक्योर प्लेटफॉर्म है, अगर आप यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होगी। इसी बात को समझते हुए मेरे एक सब्सक्राइबर को loan की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, उसने एक loan एप्लीकेशन को डाउनलोड किया। वो एप्लीकेशन पूरे तरीके से दावा कर रही थी अपने अबाउट सेक्शन में कि अगर आप यहाँ पर loan के लिए आवेदन करते हैं आपको तीन लाख रुपए तक का loan ईजिली मिल जाएगा। 24 घंटे के अंदर अंदर आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड और केवल एक सेल्फी के बेस पर आपको किसी प्रकार का कोई भी बेहतर सिबिल स्कोर नहीं दिखाना है, आपको किसी प्रकार का कोई इनकम प्रूफ नहीं देना है, आपको कोई सैलरी स्लिप नहीं देनी है, आपको कोई बैंक अकाउंट की डिटेल नहीं देनी है। ऐसे ही मेरे सब्सक्राइबर ने ये सब चीज़ों को समझते हुए उस loan एप्लीकेशन को डाउनलोड कर दिया और उस loan एप्लीकेशन पर आवेदन कर दिया। जब उस loan एप्लीकेशन पर मेरे सब्सक्राइबर ने आवेदन कर दिया तो उसको पूरे तरीके से बताया गया कि आप ये ये स्टेप्स फॉलो कीजिए। उसने पूरे तरीके से स्टेप्स को फॉलो किया। स्टेप्स को फॉलो करने के बाद में उनको एक घंटे के बाद में एक मैसेज मिलता है और बताया जाता है आपका जो loan अमाउंट है पूरे तरीके से अप्रूव्ड हो गया है, दो लाख पचानवे हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आएंगे और जो भी प्रोसेसिंग फ़ी वगैरह होगी वो पूरे तरीके से डिटेक्ट की जाएगी और जो प्रोसेसिंग फ़ी डिटेक्ट की जाएगी वो आपके अकाउंट से डिटेक्ट की जाएगी, क्योंकि हमें आपके अकाउंट से पूरे तरीके से पैसा डिटेक्ट करना है पर मंथ। तो हो सकता है कि आप पूरे तरीके से कोई बैंक अकाउंट यूज़ ना करते हो, पर जब आप कोई बैंक अकाउंट यूज़ ना करते हो तो आप हमारा जो पर मंथ जो ईएमआई है वो कैसे डिटेक्ट करवाएंगे। तो व्यक्ति को बताया गया कि आपको कुछ डिटेल्स हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव है कॉल करेगा उसको देनी होगी। तो व्यक्ति उनकी बातों में आकर के पूरे तरीके से सहमत हो जाता है, उनकी बात से चीज़ों को समझ जाता है। और उससे पहले तो प्यार प्यार में अकाउंट्स की डिटेल ली जाती है, जैसे account number, IFSC code, accounts का जो होल्डर है उसका नेम, प्रॉपर डिटेल्स ली जाती हैं। और प्रॉपर डिटेल्स लेने के बाद में उनसे कहा जाता है आप क्या डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं, उनसे डेबिट कार्ड का प्रॉपर नंबर ले लिया जाता है, सीवीवी नंबर ले लिया जाता है और पूरे तरीके से उनको एक ओटीपी सेंड किया जाता है जिसमें कि लिखी होती है तीन हज़ार पाँच सौ रुपये और तीन हज़ार पाँच सौ रुपये उनके अकाउंट से पूरे तरीके से काट लिए जाते हैं, क्योंकि उन्होंने प्रॉपर तरीके से अपने डेबिट कार्ड वगैरह की डिटेल्स उनको दे दी। तो दोस्तों इस प्रकार से गूगल प्ले स्टोर पर loan एप्लीकेशंस के ज़रिए कुछ लोग फ्रॉड कर रहे हैं, इस प्रकार से loan एप्लीकेशंस के ज़रिए स्कैम कर रहे हैं। ये गलती आपको भूल करके नहीं करनी है। किसी भी व्यक्ति को अपना यूपीआई पिन, अपना बैंक अकाउंट का जो भी डेबिट कार्ड आप यूज़ करते हैं या फिर कोई क्रेडिट या कार्ड यूज़ करते हैं उसका नंबर या फिर सीवीवी नंबर नहीं देना है, अन्यथा आपके साथ में एक बहुत बड़ा फ्रॉड हो जाएगा। अगर आप इस फ्रॉड का शिकार हो जाते हैं तो आपको तुरंत cyber crime dot G O V dot I N पर जाकर के कंप्लेंट लॉक करानी चाहिए और आपको अपने बैंक को भी पूरे तरीके से सूचित करना चाहिए कि भाई इस प्रकार से मेरे साथ में स्कैम हो गया है। आपको अपने बैंक को भी पूरे तरीके से आवेदन देना चाहिए। तो अब ये तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का जो उन्होंने तीन लाख रुपए के loan लेने के चक्कर में लॉस किया है, पैसा तो मुझे नहीं लगता उनको वापस मिलेगा, लेकिन मैंने उनकी जो कंप्लेंट है वो cyber crime dot G O V dot I N में दर्ज करा दी है, क्योंकि कंप्लेंट कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसी गलती अगर आप भूल कर भी करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। हो सकता है आपके साथ में कोई बड़ा फ्रॉड हो जाए। मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, लोन एप्लीकेशन से जितना हो सके आप बिल्कुल बच के रहें। एक गलती और आप ना करें, जब भी आप किसी लोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो आपसे सभी परमिशन ली जाती हैं, जैसे कि कॉन्टैक्ट की परमिशन, लोकेशन की परमिशन, कैमरा की परमिशन, अलाउ अलाउ का आपके सामने आता होगा, वो परमिशन भी आपको बिल्कुल नहीं देनी है। आप सिक्योर रहेंगे, आपके साथ में कोई फ्रॉड नहीं होगा, आपके साथ में कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। अब आप मुझे एक बात बताइए, आप कितना गूगल प्ले स्टोर को सिक्योर मानते हैं? आप कितना इस बात से सहमत हैं कि गूगल प्ले स्टोर पर जो एप्लीकेशंस होती हैं वो सिक्योर होती हैं? Comment बॉक्स खुला है, ज़रूर बताएं। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें और ऐसे फर्जी जो लोग हैं, ऐसे फ्रॉडस्टर जो हैं, उनसे आप बच के रहें। Thank you.